हेलो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? होप आप लोग अच्छे होंगे। तो अभी जो है शाम का समय हो रहा है और बस खाने की तैयारी करनी है। यहाँ पे देखो मैं कहाँ हूँ, मैं हूँ मम्मी के घर पे और बस अभी जो है किचन की तरफ जा रही थी। तो यहाँ पे देखो भाई आया हुआ है, भाई का फ्रेंड, और वो है ना गाने चला रहा था, इसलिए मैंने ओरिजिनल वॉइस हटा दी है, वरना मैं उसकी बातें सुनाती कि वो क्या बातें कर रहा था। तो <laughs> यहाँ पे वो अपने चैनल की बातें कर रहा था कि मेरा चैनल है, तो कुछ बातें हुई थी लेकिन वो अच्छे से बात नहीं कर रहा था, इसलिए मैंने हटा दिया। तो गाइज़ यहाँ पे जो है हम जो खड़े गरम मसाले हैं उनको जो है भूनना है। तो यहाँ पे मम्मी ने लिया दो चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ और चार पाँच काली मिर्च, चार पाँच लौंग और आधा चम्मच मेथी दाना। तो इन चीज़ों को जो है मिक्स करके मम्मी कढ़ाई में भून रही है, मतलब अच्छे से जो है हमें इसको भूनना है। और यहाँ पे जो है जी ये आप देखोगे राई भी रखा हुआ है, तो ये राई जो है चार पाँच चम्मच जो है मम्मी ने राई लिया है और ये राई को अच्छे से मम्मी ने भून लिया है। थोड़ा सा इसका छिलका निकालने के लिए मम्मी ने वहाँ पे रख दिया था। तो यहाँ पे हमने लिया है काले भटे, तो ये हैं भटे और ये है आलू। इनको हम अच्छे से धो के रखेंगे। और ये छील भी लिया है मम्मी, सॉरी छील लिया बोली, अभी आलू को छीलना है। और सारा जो अभी मैंने आपको मसाला दिखाया है भूनने वाला, वो हम इसमें जो है पीस लेंगे मिक्सर में। तो अब यहाँ पे मम्मी ने मसाला किया है, अब कैसे किया है वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे हमने जो मसाले भुने थे वो हमने पीस लिया है। तो ये आपको मैं दिखा रही हूँ, ये ब्लैक ब्लैक जो दिख रहा है वो वही मसाला है। उसमें जो है हमने हमारे लहसुन जो हम हमने छील के रखे थे तो वो भी हमने उसमें ऐड कर दिया है। और अदरक को घिस लिया है। और यहाँ पे मम्मी ने जो है तीन चम्मच मिर्च पाउडर लिया है। बाकी आप अगर ज़्यादा तीखा नहीं खाते तो आप कम ले सकते हो। धनिया लिया है तीन चम्मच और गरम मसाला एक चम्मच, नमक लिया है स्वाद के हिसाब से आप अपने ले लीजिएगा। और यहाँ पे तेल लिया है, कढ़ाई में रखा है तेल। तो इसमें से जितना जो है मम्मी को लगेगा वो मसाले में ऐड करेंगी। हमारा मसाला अच्छे से उसमें मिक्स हो जाए, इतना तेल होना चाहिए। तो हम तेल, ठंडा तेल नहीं उसमें डालेंगे, हमें गर्म करना पड़ेगा तेल को। तो मम्मी यहाँ पे तेल गरम कर रही हैं। तो थोड़ा सा बीच में कुछ कुछ वीडियो के क्लिप जो है मिस हो गए हैं, तो प्लीज़ सॉरी। तो अब ये देखो, ये मसाला है जिसमें मम्मी ने तेल ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो इस तरीके से ये मसाला हो गया है। आपको ज़्यादा ऑयल नहीं लेना है, बस अच्छे से मिक्स हो जाए, बस उतना ही आपको करना है। तो यहाँ पे मम्मी आलू काट रही हैं, तो आलू को छील लिया है, धो लिया है और इस तरीके से जो है मम्मी यहाँ पे काटेंगी। मैं भी आप लोगों को दिखाऊंगी। यहाँ पे किट्टू भी आ गई थी तो इसलिए मस्ती कर रही थी। तो मसाला मैंने आप लोगों को दिखाई दिया है। यहाँ पे धो के हमको एक कपड़े पे इनको रख लेना है ताकि इसका जो पानी है पूरा निकल जाए। तो यहाँ पे मम्मी काट के मुझे दिखा रही थी कि किस तरीके से भट्टे को काटना है। मैंने भी सब बनाया है, बट मैं मम्मी के स्टाइल में आप लोगों को आज यूट्यूब पे शेयर करने वाली हूँ ये वाली वीडियो। तो कैसी लगेगी ज़रूर बताइएगा। तो ये देखो चार तरफ, चारों तरफ जो है इसको कट करना है। तो ये देखो अब मसाला इसमें मम्मी ऐड कर रही हैं। तो चम्मच की मदद से भी आप चाहो तो इसको भर सकते हैं और हाथों से भी आप इसको भर सकते हो। तो आपको जो सही लगता है आप उस तरीके से मसाले को भर सकते हैं। तो इसी तरीके से जो है मम्मी ने वहाँ पे आप देखोगे साइड में रखा हुआ है, पूरे भट्टे और आलू मसाले से भर लिए हैं और कढ़ाई में इस तरीके से मम्मी ने रख लिया है कढ़ाई में। अब इसके ऊपर से जो है तेल थोड़ा सा ऐड करके मम्मी जो है इसको पकने के लिए गैस पर रख देंगी, तो वो मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगी। तो ये देखिए अब मम्मी जो है इसमें तेल ऐड कर रही हैं। तो ज़्यादा तेल नहीं करना है आपको। यहाँ पे मम्मी ने ये जो आपको चम्मच दिख रहा है इसमें दो चम्मच समथिंग करा है, तो थोड़ा थोड़ा लेके करें, इसलिए आप लोगों को लग रहा होगा बहुत सारा नहीं, बट नहीं, इसको भर के दो चम्मच जो है मम्मी ने इसमें तेल ऐड किया है। और चारों तरफ इस तरीके से घुमा के डालना है ताकि आपके जो भरमा है वो अच्छे से पक जाए और ऑयल भी ज़्यादा ना हो। तो यहाँ पे इस तरीके के बर्तन से आपको ढकना है ताकि बराबर ढक जाए, हवा बिल्कुल भी नहीं उससे अंदर जानी चाहिए, है ना। तो मीडियम करना है गैस को, बिल्कुल तेज़ में नहीं रखना है, हल्का मीडियम में आपको यहाँ पे रखना है। तो धीमे धीमे जो है हमारा भरमा अच्छे से पक जाएगा। बीच बीच में जो है आपको थोड़ा सा ओपन करके देख लेना है कि कहीं नीचे जल तो नहीं रहा है भट्टा आलू, तो उनको जो है हम थोड़ा सा चला देंगे बीच में। तो यहाँ पे जो है एक बार इसको पलट देना है ताकि जो हमारे भट्टे हैं ऊपर वाले भट्टे नीचे आ जाएं, ताकि अच्छे से पक जाएं ये। तो इस तरीके से आपको एक से दो बार बीच बीच में करना है ताकि बराबर हो जाए। और अब हम हम जो है इसको पकने के लिए इसी तरीके से छोड़ देंगे। तो ये हमारी जो सब्जी है बन जाएगी, बहुत ही जल्दी जल्दी से रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे ये देखिए यही वाला ढक्कन से हम जो अभी आपको दिखाया था वही उसी से हम ढक देंगे। ये देखो, तो अब जो है यहाँ पे हम कुछ देर के बाद आएंगे।